इंदोर के परदेशी पुरत हाना शेत्र में एक युफ्ती ने प्रेम प्रसंग के चलते फांसी लगा कर आत्मा हत्या कर ली पुलिस ने मामला दर्च कर शेप को पोस्ट मार्टंग लिए एमबाई एस्पिताल पहुंच वाया है दरसले दोर परदेशी प्रापुलिस को सूचना मिली थी कि शेत्र के जीवन की फेल में रहने वाली युफ्ती प्रिया ने फांसी लगा कर आत्मा हत्या कर ली मौकी पर पहुंची पुलिस ने जब देखा तो युफ्ती बात्रों में फांसी के फंदे पर लटकी हुई थी मौकी पर पहुंची एफसल की टीम में शेप को फंदे से उतार कर मर्ग कायम कर पोस्ट मार्टंग लेमबा एस्पिताल पहुंचाया है प्रिज्णों के मताबिक युफ्ती का परोस में ही रहने वाले किसी युवक से प्रेम परसंग चल रहा था उसी के चलते युवक ने फांसी लगा कर आत्मा हत्या की है इसी के चलते युक्ती ने कदम उठाया है फिलहार पलिस मामले की जाच कर रही है कर लां गोने — कर दोष सारष बलाओ कर लाओ का कुछ और बाप को बडनीज दोडनीने कलती अज़ा लां राख घड ब्लच का अधाया है कर लां ने लांथ के लांता है पाल यूर ने अबध कि अनका बहुत कर लाओ ने स ellesμηा है प्रदेशी पुरा में सुभा करीबन साड़े तीन मजे सुचना मिली कि कोई प्रिया रेगर जिसकी उम्र करीबन 24 साले जीवन की फेल की रहने वाली अपने बात्रूम में कमचे से फासी लगा लिए प्रारंभीक सुचना पर पुलीस थाना प्रदेशी पुरा से अधिकारी गए जो मौके पे देखा तो उसने अपने बात्रूम का दर्वाजा बंद कर लिया था और फासी पे लटकी हुई थी पेसल अधिकारी और मन्या अधिकारी दोरा भी जांच की गई तो प्रारंभीक तोर पे तो फासी लगाना प्रतित हुआ है पुछताज में पता चला है कि वह पास में रहने वाले किसी लड़के से प्रेम करती थी वर्तमान में भी इनकी साधी की बात चल लए थी किसी बात पे नाराज हो गई थी और उसी दोरान उसने फासी लगा लिये जिस लड़के से प्यार करती उससे भी बातचीत की, उसने भी बताय कि इसके दोरा पूरो में भी मुझे जब भी बात नहीं करते थे तो फासी लगाने की दमकी देती थी, तो इसी अधार पे ऐसा लगा कि कल भी वो मेसेज किया था कि अगर तुम बात नहीं करोगे तो मैं फ कर वे कि जाएगे तो नहीं अभी तक ना सुसाइड डूंड मिला न को ऐसा मिला यह लड़के से ही चर्चा हुई जिसमें उसने लड़के नहीं बताया कि इसने मेरे को मेसेज किया था कि अगर बातचीत नहीं करोगी तो मैं फासी लगाओ लिगूँँए लड़के का यह भी